हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक रेकर है मैं एक मनुफिकार तक गया सेक्स रोप विशे चदने है सम्मोन उप्चार दने है नशामुक्ति दने है एनलपी ट्रेनर रेक कोच हूँ मैं बताने वाला हूँ आपको स्कीजोफरेनिया के बारे मने जिसको च्न मानस या स्प्लीट परसिनलिटी ऐसे बोलते है लेर ऐक है आदमी में दो आदमी जिसको हम हमारी वरन्यकूलर भाशा में पागलपन भी कह सकते है उसके अलग- अलग- अलग अलग प्रकारें, जीसा स्डिजोफ्रेणिया में, सिंपल स्किजोफ्रेणिया है, केटाडोनिक स्किजोफ्रेणिया है, हेबी-फ्रेनिक इसमें यह लीट है कि यह जल्दी हमारे पास में लाते हैं यहाजाता है तो उसका इलाज पूरा हो सकता है स्किजोफ्रनिया यह दिमाग का कैंसल इसका क्या इलाज हो सकता है तो उसके हमेडिसनस से जो मेडिसीन की आइप करते हैं उर मेडिसिन के साथ साथ साइको तेरपी देते हैं फैमिली सपोर्ट भी करते तो 33 पुरा चौट करके 33 प्रतिशियर्स लोग अच्छा जीवन जीएं मतलब वो दवा भी खा रहा है और अच्छा जीवन भी जीर है जैसा फार इजामपल डाइबीटीस है शुगर की बीमारी या ब्लड प्रेशर है कि दवा खाते हैं और उनका जीवन जीते है और दवा उनको जिन्दगी पर खानी पड़ती है तो ऐसे जो पेशेंट डेस्ट कि जिनको दवा जिन्दगी बार खानी पड़ेगी और मगर वो अच्छा जीवन जी सकते हैं और फिर 33 या 34 प्रतिशत लोग ऐसे हैं कि जिनको काफी लेट लाया जाता हमारे करफ बाहर का करो कुछ भूत पिशास्चे उनको लगा हुआ है या फिर बराबर दवाई नहीं दी जाती है या कुछ इलाज बराबर नहीं किया जाता है और काफी लेट हमारे पास में लिखा आते हैं और बाद में फिर उनको दवा कितनी भी दिया तबी फिर उनको इलाज अच्छा होता नहीं है दवा खाते रहते हैं और दवा खाने के बावजूद भी 100% रिकवरी 100 अच जाना होते रहता है और उनको दवा खानी पड़ती है और दवा खाने के बावजूद भी अच्छा होंगा एक एरिंटी नहीं है तबी दवा खाके थोड़ा सा अच्छा रह सकते हैं यह जो पहले 66% लोग है यह अच्छा काम भी कर सकते हैं उनका ओरिजिनल जो पहले काम कर वो काम वो कर सकते हैं उनकी शादी हो सकते हैं बच्चे हो सकते हैं उनको कोई प्राब्लम नहीं है तो दवा खाके भी पूरे अच्छे होते नहीं है तो उनको प्राब्लम ऐसा होता है कि मामा बोलती कि नहीं इसकी शादी कर दिया तो अच्छा हो जाएगा शादी कर दिया फ इसमें इलेक्ट्रिक कन्वर्जिव थेरपी जो है ECT तो वह भी हम देते हैं कुछ लोगों को कि वह देने के बावजुद भी लोग कभी मतलब अच्छे हो सकते हैं या कभी नहीं भी होते मागर उसमें भी ECT से काफी लोगों में फायदा होता है कि जो लोग अच्छे होते न मगर यह क्लोजयबिन देने के बाद में यह पूरे अच्छे हो गए मतला ऐसा वह रहा है कि क्लोजयबिन यह गोल्डन ट्रीटमेंट है स्किजोफरियने के लिए और कुछ कुछ लोगों के लिए गोल्ड साबित हो चुकी है अभी कभी सारी नहीं नहीं दवाई आई हुई है वो दवाई से कितना अच्छा होता है 100% रिकवरी पता नहीं मगर मेरे मेरा इतने कहना है जो यह वीडियो देख रहे हैं उनको कि जितना जल्दी डॉक्टर के पास में साइकेरिस के पास में आप पेशन को लेके जाते है उतना अच्छा है ताकि वह अपना जीवन पहले यह बीमारी से ग्रस्त है एक प्रतिशने बहुत ज्यादा होगे हिस्सा कि उनको यह बीमारी रहती है तो और वह यह हम अच्छे करते हैं तो देखो हमारा हमारा लाइफ कैसा हूँ हमारा देश कैसा हूँ है जरूँ यह शेयर करो धैंक यू वेरी मच